हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कपिल और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप भी यूज़ करते हैं प्ले स्टोर और अगर आप अपने Phonepe Se Play Store को रिचार्ज करना चाहते हैं, यानी कि Phonepe Se Play Store Me Paise Transfer करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर आप इसकी मदद से पबजी में यूसी और अपने फ्री फायर में डायमंड जैसी चीज़ें खरीद सकते हैं। अगर आप किसी ऐप को परचेज़ करना चाहते हैं तो वो आप इस प्रोसेस से आसानी से कर सकते हैं। तो इसके लिए आपकी सबसे पहले फ़ोनपे पर आईडी यानी कि अकाउंट होना चाहिए। अगर आईडी नहीं है तो अपनी आईडी क्रिएट कर लीजिए फ़ोनपे पर। और अगर आप फ़ोनपे को यूज़ नहीं करते हैं तो आप अपने दोस्त का या फिर किसी का फ़ोनपे यूज़ कर सकते हैं और बाद में उसे उतने पैसे दे सकते हैं जितने का आप रिचार्ज करेंगे। तो यहाँ पर हमारा फ़ोनपे चालू है, आईडी बनी हुई है और यहाँ पर हमने कार्ड, अपना बैंक सब ऐड कर रखा है, यानी कि हम इसे प्रॉपर यूज़ कर सकते हैं और ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप फ़ोनपे को ओपन कर लीजिए इस तरह से। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है और नीचे की तरफ आपके सामने कुछ ऑप्शंस आएंगे, जैसे कि मोबाइल रिचार्ज, डीटीएच, इलेक्ट्रिसिटी, इस तरह के ऑप्शन आप देख सकते हैं। और एक राइट साइड में ऑप्शन है, नीचे की तरफ एरो बना हुआ है जिस पर सी ऑल का, सी ऑल पर आप टच कर दीजिए। और टच करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फीचर्स आ जाएंगे। तो आपको इस तरह से नीचे आना है। यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो आपको मिल जाएगा गूगल प्ले। यहाँ पर प्ले स्टोर का लोगो बना हुआ है, साइन बना हुआ है और यहाँ पर परचेज नाम का फोल्डर है, उसमें ये दे रखा है। अगर आपको ये नहीं मिलता है तो आप नीचे जाकर देख सकते हैं। तो इस तरह से आप ये वाले ऑप्शन को सर्च कर लीजिए, यानी कि ढूंढ लीजिए। उसके बाद आप इस पर टच कर दीजिए और टच करने के बाद यहाँ पर आपको शो होगा गूगल प्ले रिचार्ज कोड। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने एक ऑप्शन आएगा एंटर अमाउंट का। तो यहाँ पर आपके फ़ोनपे में उतना बैलेंस होना चाहिए जितने का यहाँ पर आप एंटर अमाउंट करेंगे, यानी कि जितने का आप रिचार्ज करेंगे। तो यहाँ पर आप दस रुपये से लेकर पाँच हज़ार तक का रिचार्ज कर सकते हैं, पाँच हज़ार से ज़्यादा का रिचार्ज आप नहीं कर सकते। तो यहाँ पर हम आपको दिखाने के लिए, यानी कि एक एग्जाम्पल के लिए दस रुपये का रिचार्ज करेंगे तो हम एंटर कर देते हैं। उसके बाद आपको राइट का ऑप्शन मिलेगा, राइट कर दीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम यूपीआई से पेमेंट करेंगे। हमारा पंजाब नेशनल बैंक का अकाउंट है। अगर आप डेबिट क्रेडिट कार्ड ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड। तो यहाँ पर हम यूपीआई पर टच कर देते हैं, हमारा बैंक अकाउंट सेलेक्ट है। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा पे का, तो पे वाले ऑप्शन पर आप टच कर दीजिए। अब यहाँ पर आपको अपनी यूपीआई पिन एंटर करनी है, तो यहाँ पर हम कर देते हैं। तो यहाँ पर हमने अपना यूपीआई पिन एंटर कर दिया है। अब आपको राइट का ऑप्शन मिलेगा, राइट पर आप टच कर दीजिए। यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगेगा तो आपको वेट करना है। और उसके बाद आप देख सकते हैं गूगल प्ले वाउचर परचेजेज, यहाँ पर आप रिमाइंड लेटर कर देंगे और आप देख सकते हैं यहाँ पर गूगल प्ले स्टोर का रिचार्ज सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ पर आपको उसके बाद नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा रिचार्ज कोड का, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे रिडीम कोड कहते हैं। तो यहाँ पर आपको इस कोड को कॉपी करना है। अगर आप कॉपी नहीं कर रहे हैं तो आप इसे कहीं लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसे कॉपी कर लेते हैं। अगर आप भी कॉपी करना चाहते हैं तो इस पर टच करके रखिए इस तरह से, इस तरह से पूरा कोड सेलेक्ट करिए। ऊपर कॉपी का ऑप्शन आ जाएगा, कॉपी पर टच कर दीजिए। अब यहाँ पर आपको डन कर देना है, अपने फ़ोन पे से बाहर आ जाइए। तो हमने रिडीम कोड को कॉपी कर लिया है और ये कोड आपके फ़ोन पे के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भी टेक्स्ट मैसेज के रूप में आ जाएगा, आप उसे वहाँ से भी कॉपी कर सकते हैं। तो अब आपको ओपन करना है अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को। तो हम प्ले स्टोर को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपको राइट साइड में अपनी जीमेल आईडी का लोगो मिल जाएगा, या फिर जो आपने प्रोफाइल पिक्चर सेट कर रखा है अपनी जीमेल आईडी पर वो मिल जाएगा। इस पर आप टच कर दीजिए और यहाँ पर आपकी जीमेल आईडी शो हो जाएगी। अगर आप अपनी किसी दूसरी जीमेल आईडी में रिचार्ज करना चाहते हैं तो इस एरो पर टच करके दूसरी जीमेल आईडी को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन है पेमेंट्स एंड सब्सक्रिप्शन का। अगर आपको ये ऑप्शन यहाँ पर नहीं मिलता है तो नीचे देख लीजिए, आपको पेमेंट से रिलेटेड एक ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर आप टच कर दीजिए। टच करने के बाद आपको ऊपर की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा पेमेंट मेथड्स का, इस पर आप टच कर दीजिए। यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगेगा, उसके बाद आप नीचे आएंगे तो नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा रिडीम कोड, यहाँ पर आपको टच करना है। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलते हैं तो यहाँ पर आप बैक आएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन है नीचे की तरफ रिडीम गिफ्ट कोड, इस पर आप टच कर दीजिए। टच करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा एंटर कोड का। एंटर कोड में आपको अपना कोड डालना है जो भी आपने फ़ोनपे से बनाया है। अगर आपने लिख रखा है तो आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए मैनुअली। यहाँ पर हमने कॉपी करा था तो यहाँ पर इस पर हम टच करके रखेंगे। पेस्ट का एक ऑप्शन आ जाएगा, पेस्ट कर दीजिए। तो पेस्ट कर दीजिए या फिर टाइप कर दीजिए अपने कीबोर्ड से। नीचे एक ऑप्शन है रिडीम, रिडीम पर आप टच कर दीजिए। यहाँ पर आपको शो होगा चेकिंग योर कोड. उसके बाद कंफर्मेशन का एक ऑप्शन आएगा कि आप इसी जीमेल अकाउंट में बैलेंस ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर कंफर्म कर दीजिए।
उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। आप देख सकते हैं सक्सेसफुली रिडीम, ओके कर दीजिए। अब यहाँ पर आपको पेमेंट मेथड्स वाले ऑप्शन में जाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा बैलेंस टेन रुपीज़ था और यहाँ पर दस रुपये और ऐड हो चुके हैं, यानी कि हमारा टोटल बैलेंस बीस रुपये हो चुका है। तो इस तरह से आप Phonepe Se Google Play Store में बैलेंस डाल सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।